Hello everyone, welcome to our YouTube channel Desi Nuskhe. दोस्तों, सर्दियों में मूंगफली खाना हर किसी को पसंद होता है। मूंगफली को स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। सर्दियों के मौसम में सबसे अधिक मूंगफली बिकती है क्योंकि मूंगफली मौसमी फूड है, लेकिन आपको बाज़ार में पूरे साल स्टोर की हुई मूंगफली मिल जाती है। मूंगफलियों को दोस्तों सर्दी सर्दी थोड़ा थोड़ा ज़रूर खाना चाहिए। मूंगफली को पोषणों के गुणों से भरपूर माना जाता है। मूंगफली शरीर को कई बीमारियों के खतरे से बचाने में भी मदद करती है। मूंगफली में मौजूद तत्व पेट से जुड़ी हुई कई सारी समस्याओं में राहत प्रदान करते हैं। मूंगफली खाने से शरीर को ताकत मिलती है। इवन गर्भवती महिलाएँ भी मूंगफली खाना अगर खाती हैं तो उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। मूंगफली ओमेगा सिक्स से भरपूर मानी जाती है। इसके अंदर पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम और विटामिन डी, मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स और एंटीऑक्सीडेंट्स के गुण पाए जाते हैं जो स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों, मूंगफली खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं अगर आप हर दूसरे दिन या तीसरे दिन और सर्दी सर्दी इसका सेवन करते हैं। सबसे पहले ये एनर्जी से भरपूर होती है, तो एनर्जी शरीर को प्रदान करने में इसका अहम रोल होता है। मूंगफली के सेवन से शरीर में एनर्जी का लेवल बढ़ जाता है। अगर आपको एनर्जी की कमी हो रही है तो आप मूंगफली का सेवन ज़रूर करें। मूंगफली शरीर के ग्रोथ के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा हार्ट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। मूंगफली हार्ट के लिए फ़ायदेमंद मानी जाती है। मूंगफली में कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में मददगार माना जाता है। मूंगफली के सेवन से कई सारी बीमारियों से और भी दिल से जुड़ी हुई संबंधित बीमारियां जो होती हैं उनसे भी बचा जा सकता है। स्किन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। मूंगफली में प्रोटीन, वसा, फाइबर, खनिज, विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो आपकी स्किन के लिए काफ़ी असरदार होते हैं। मूंगफली स्किन को चमकदार बनाने में भी काफ़ी मदद करती है। इसके अलावा हड्डियों के ग्रोथ के लिए और हड्डियों की मजबूती के लिए भी मूंगफली का सेवन किया जा सकता है। मूंगफली के सेवन से शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी को पूरा किया जा सकता है। मूंगफली हड्डियों को मजबूत बनाने में काफ़ी मददगार होती है। मूंगफली का सेवन हड्डियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। वेट लॉस में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। मूंगफली में फाइबर के गुण पाए जाते हैं जो पाचन के लिए काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। मूंगफली के सेवन से वज़न को कम किया जा सकता है। वज़न घटाने में भी ये काफ़ी मददगार होती हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, आप सर्दी सर्दी एटलीस्ट डेली बेसिस पर 10 ग्राम से 20 ग्राम मूंगफलियों का सेवन ज़रूर करें और आप इन्हें जो मींग खाली मूंगफली की आती हैं आप उनका भी सेवन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपने शरीर में ज़्यादा हीट महसूस हो रही है, ज़्यादा गर्मी महसूस हो रही है, तो फिर आप साबुत मूंगफली होती हैं उन्हीं का सेवन करें और 10 से 15 ग्राम हर दूसरे तीसरे दिन सर्दी सर्दी इनका सेवन ज़रूर करें। अगर आप मूंगफलियों का सेवन करते हैं तो आप जायके जायके में इसको खा भी लेते हैं और पता भी नहीं चलता, और ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी होती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में हम फिर किसी और नुस्खे के बारे में बात करेंगे और किसी तो I hope दोस्तों आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Desi Nuskhe को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। धन्यवाद।